जी हाँ, वहीं पुराने नोटों को बैंकों में जमा करवाने की समय सीमा आज समाप्त हो रही है।
आज के बाद आप 1000 और 500 के पुराने नोट बैंक में जमा नहीं करा पाएंगे। 31 दिसंबर से पुराने नोट सिर्फ रिजर्व बैंक के काउंटरों पर ही जमा होंगे, वो भी सिर्फ 31 मार्च 2017 तक। लेकिन इसके लिए कुछ शर्तें रखी गई हैं। सरकार ने एक सीमा से अधिक पांच सौ रुपए और एक हजार रुपए के पुराने नोट रखने पर जुर्माना लगाने का अध्यादेश पास किया है।
मोदी जी ने पहले रिमोनेटाइजेशन और डीमोनेटाइजेशन किया, वो एक वैक्सीन अगेंस्ट द स्कैम्स. तो वैक्सीन यूज करने के बाद उसका रिजल्ट आना धीरे धीरे शुरू होगा। आगे ऐसा कोई बीमारी ना हो, इसके लिए हमारा मेडिसिन है digital transfer and digital transactions.
सरकार के मुताबिक नोटबंदी के बाद सिर्फ 60 लाख लोगों और कंपनियों ने मिलकर करीब 7 लाख करोड़ रुपए बैंक में जमा कराए हैं। सरकार ने बैंक में 2 लाख से ज्यादा की रकम जमा करने वालों की जानकारी जुटाने का दावा किया है। उन लोगों की भी जानकारी जुटाई जा रही है जिन्होंने एक से ज्यादा बैंक अकाउंट्स या दूसरों के अकाउंट में पैसे जमा किए हैं।